प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल studywithpradeep पे। हम लोग एलटी की जीएस की क्लास कर रहे हैं। आज तीसरा सेट हमको सॉल्व करना है और तीसरे सेट से पहले एक इंपॉर्टेंट जानकारी से शुरू करना चाहते हैं अपने वीडियो को आज, और वह जानकारी है tgt pgt को लेकर के बहुत सारे अभ्यर्थी लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे थे और समायोजन को लेकर के भी धरना प्रदर्शन जारी था। एक वीडियो के माध्यम से हमने आपको बताया था कि अभ्यर्थी लगातार धरना प्रदर्शन और समायोजन को लेकर के मांग कर रहे हैं। 22,000 पदों पे tgt pgt की वैकेंसी की मांग की जा रही है। 22,000 पद को जोड़ करके और 5,000 मतलब टोटल 29,000 पदों की भर्ती दी जाए। हालांकि इस पर अभी कोई बात सहमति नहीं बनी है, लेकिन आश्वासन दिया गया है कि वैकेंसी बहुत जल्द दी जाएगी और आपका पेपर भी होगा, और यह भी कहा गया है कि 2022 के अंत तक आपकी नियुक्ति कर दी जाएगी। तो अब इसी बात के साथ, इसी आश्वासन के साथ बच्चों के धरना प्रदर्शन को ख़त्म किया गया है और बच्चों को अपने अपने घर वापस जाने के लिए भेज दिया गया है। यानी जो उत्तर प्रदेश शिक्षा विभाग के सामने जाकर के धरना दे रहे थे, उन धरना प्रदर्शनकारियों को हटा दिया गया है और उनसे कहा गया है कि आपका समायोजन भी जल्द हो जाएगा और आपकी भर्ती भी जल्द आएगी। इसी कड़ी में अगर आगे की बात करें तो एलटी की भी वैकेंसी बहुत जल्द आने वाली है, उसके बारे में भी आप जानते हैं। हमने कहा था कि हम 100 प्रैक्टिस पेपर एलटी के बारे में करने वाले हैं, जिसमें से आज हम लोग तीसरा प्रैक्टिस पेपर करते हैं। प्रत्येक दिन शाम को 3 बजे, संडे छोड़ करके प्रत्येक दिन शाम को 3 बजे आपको एक क्लास मिलती है, प्रीमियर पे सेट होती है वो क्लास आपको मिलती है, जो लाइव के माध्यम से आप देख सकते हैं। तो आप जरूर देखा करें। एलटी का प्रैक्टिस पेपर होता है, 100 प्रैक्टिस पेपर करेंगे, करंट अफेयर के लिए शिव तांडव की अलग सीरीज करेंगे, और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जिन्हें हम अलग अलग से करते रहते हैं, जैसे यूपी स्पेशल के हैं, और बाद में कुछ पॉइंटेड नोट्स आपको दिए जाएंगे जो आपकी परीक्षा की दृष्टि से अत्यंत महत्वपूर्ण होंगे। तो स्टार्ट करते हैं, सीखने से जीतने तक के इस सफर में चलते हैं शून्य से शिखर तक। यदि आप नए हैं तो whatsapp पे जुड़ जाइए और जुड़ करके अपने चैनल का लाभ अवश्य उठाइए, ठीक है। चलिए पहला प्रश्न आपके सामने, इसको थोड़ा जूम कर दें ताकि आप आसानी से देख सकें। तो यहाँ पे आ जाइए, पूछा जा रहा है गोपद ब्राह्मण, ठीक है, गोपद ब्राह्मण किससे संबंधित हैं? तो आपको यहाँ पे 4 वेद दिए गए हैं और इन वेदों से संबंधित होते हैं, सबके कुछ अपने अपने ब्राह्मण होते हैं, तो उसी से संबंधित है। गोपद ब्राह्मण पूछा जा रहा है, गोप ब्राह्मण किससे संबंधित आप बताइए, यजुर्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से और ऋग्वेद से, माफ करिएगा। तो अब आपको इसे 4 में से ऑप्शन बताना, ध्यान से देखिएगा। जो गोपद ब्राह्मण है यह अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ है। किसका है? अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ है। कौन है? गोपद ब्राह्मण जो है ये अथर्ववेद का एकमात्र ब्राह्मण ग्रंथ माना जाता है। उसी प्रकार से ऐतरेय और कौत ऐतरेय और कौस्तक नामक ब्राह्मण यजुर् ऋग्वेद से कौन सा, यहाँ से एक याद रखिए, ऐतरेय, ठीक है, ऐतरेय और कौशितक जो ब्राह्मण ग्रंथ है किससे संबंधित है आपका? ये ऐतरेय और कौन? ऐतरेय और कौशितक जो ब्राह्मण ग्रंथ है किससे संबंधित है? ऋग्वेद से। उसी प्रकार आप आगे बढ़ेंगे तो शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किससे संबंधित है? यजुर्वेद से। किससे? शतपथ ब्राह्मण और तैत्तिरीय ब्राह्मण किससे संबंधित है? यजुर्वेद से। तथा पंचविश और टांड्य ब्राह्मण किससे संबंधित होते हैं? सामवेद से संबंधित होते हैं। यानी इनके अलग अलग सबके ब्राह्मण ग्रंथ हैं और उन्हीं ब्राह्मण ग्रंथों से संबंधित होते हैं। जो चार हमारे अलग अलग ऋग्वेद हैं, सामवेद है, अथर्ववेद है और ऋग क्या कहते हैं, यजुर्वेद है। तो इसमें से आपको याद रखना गोपथ ब्राह्मण पूछा गया किससे संबंधित है? अथर्ववेद से, ठीक है। अब इसके बाद इसके पीडीएफ जब नोट्स मिलेगा तो उसमें आपको ये पॉइंटेड में मिल जाएंगे किसके ब्राह्मण किससे संबंधित हैं। वो पीडीएफ नोट्स आपको जैसे पांच सीरीज हो जाएगी तो आपके सौ प्रश्न हो जाते हैं, तीन सीरीज में आपके सौ प्रश्न हो जाते हैं, तो उन सौ प्रश्न का वन लाइनर आपको भेज दिया जाता है आपके लिंक पे। तो जब आप यहाँ पे जुड़े रहेंगे हमसे whatsapp पे तो वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाता है। जब सौ क्वेश्चन हो जाएंगे तो उसका वन लाइनर बना करके आपको भेज दिया जाता है, यानी इस तीसरे सेट के बाद आपको वन लाइनर मिल जाएगा। क्लियर हो गई मेरी बात? ठीक है। उसी के साथ जब वन लाइनर मिलेगा तो उसी में यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद सबके बारे में लिखा रहेगा कि उनका ब्राह्मण ग्रंथ कौन सा है, ठीक है। नयनार कौन थे आपको बताना है। नयनार कौन थे इनके बारे में आपको बताना है। नयनार कौन थे? वैष्णव संप्रदाय के थे, यानी वैष्णव धर्मानुयायी थे, या शैव धर्म के अनुयायी थे, या शाक्य धर्म के अनुयायी थे, या आपके सूर्य के उपासक थे। तो आपको ये बताना है कि इसमें से कौन थे। तो आपका सही आंसर जो होता है वो कौन थे? शैव धर्म के उपासक थे, नयनार कहा जाता है इन्हें। तो इसके बारे में बहुत ज़्यादा डिटेल की आवश्यकता नहीं है, बस इतना याद रखिए नयनार कौन है, शैव धर्म के अनुयायी है। देखिए जो हमारे आर्ट ग्रुप वाले मित्र होंगे वो तो मोस्टली इन सब चीज़ों को उनको सबको याद होगा, लेकिन जो हमारे साइंस स्ट्रीम के मित्र देख रहे हैं या कॉमर्स स्ट्रीम के मित्र देख रहे हैं उनके साथ प्रॉब्लम क्या है कि ये सारी चीज़ें उन्होंने पढ़ी नहीं है, या पढ़ी भी है तो उतना ज़्यादा केयर नहीं की है। तो उनके लिए समस्या ये है कि उनको ये सारी छोटी छोटी चीज़ें जो आर्ट वाले देख रहे होंगे उनको लग रहा होगा बहुत बेसिक लेवल का क्वेश्चन, लेकिन जो साइंस वाले देख रहे होंगे उनको लग रहा है बहुत टफ लेवल का क्वेश्चन है। ये कॉमन सी बात है। अभी जब साइंस के प्रश्न आएंगे तो वही चीज़ें उल्टा हो जाएगा, आर्ट वालों को लगेगा कि ये बहुत कठिन है और साइंस वालों को लगेगा कि बहुत आसान। इसी प्रकार से अपने आगे बढ़ाते रहिए। तो यहाँ पे नयनार आपको बताना कौन है, तो ये कहेंगे आपकी शैव धर्म के अनुयायी हैं। क्लियर हो गया। अब दक्षिण भारत में पूर्व मध्यकाल में भगवान विष्णु के उपासकों उपासना करने वाले जो थे अलवार और भगवान शिव की उपासना करने वाले नयनार दो थे, ठीक है। विष्णु जो विष्णु की उपासना करते थे उन्हें क्या कहा जाता था? अलवार कहा जाता था। दक्षिण भारत की बात कर रहे हैं, जो विष्णु की उपासना करते थे उन्हें अलवार कहा जाता था, और जो भगवान शिव की यानी ये शंकर भगवान की पूजा करते थे उन्हें नयनार कहा जाता था। ये दक्षिण भारत की बात हम कर रहे हैं, ठीक है। नयनारों की संख्या तिरसठ मानी गई है, जबकि अलवारों की संख्या कितनी मानी गई है? बारह। अलवारों की संख्या टोटल बारह मानी गई है, जबकि नयनारों की संख्या कितनी है? इनकी संख्या मानी गई तिरसठ। तो अगर आपसे पूछे कोई कि अलवार कौन थे, तो अलवार हो जाएंगे वैष्णव धर्म के, यानी भगवान विष्णु के सम, जो मानने वाले हैं, विष्णु की पूजा करने वाले हैं, और जो नयनार हैं वो शंकर की पूजा करने वाले हैं, यानी शैव धर्म के उपासक हैं। क्लियर हो गया, कोई डाउट नहीं होना चाहिए मुझे जहां तक लगता है। वल्लभी विश्वविद्यालय स्थित है, ये आसान सा क्वेश्चन है। वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पे है? वल्लभीपुर प्राचीन भारत का एक नगर था, ठीक है। वल्लभीपुर क्या था? प्राचीन भारत का एक नगर हुआ करता था। वहां पे पांचवीं से आठवीं सदी की अगर हम बात करें, पांचवीं सदी से आठवीं सदी की बात करें, बहुत प्राचीन काल की बात है। उस शताब्दी में वहां पे किसकी? मैत्रक वंश की राजधानी थी। मैत्रक वंश की क्या थी? राजधानी थी। यहाँ पर पश्चिम भारत और सौराष्ट्र में और बाद में गुजरात राज्य के भावनगर के बंदरगाहों से पश्चिमोत्तर में खंभात की खाड़ी के मुहाने तक स्थित था। अब यहाँ से बस इतना बताना कि कहाँ पे है, तो आप कहेंगे गुजरात में। कहाँ पे है? गुजरात में। वल्लभी विश्वविद्यालय कहाँ पे है? गुजरात में है। यहाँ से एक चीज देखिए, याद करने का इसका तरीका, जैसे सरदार वल्लभ भाई पटेल, वल्लभी वल्लभ, वल्लभी, हालांकि मंदिर की बात हो रही है, विद्यालय की बात हो रही है, याद करने के लिए कह रहे हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल को सब जानते हैं, गुजराती थे, तो वल्लभ और वल्लभी अगर आ जाएगा तो प्रश्न को वहां से रिलेट कर कर लेना। वल्लभ भाई पटेल जो है वो गुजरात के थे, वल्लभी भी कहाँ है? गुजरात में है। ये याद करने के लिए, बल्कि दोनों का लिंक अलग अलग है, लेकिन हमको बस याद करने का एक तरीका हम बता रहे हैं, ऐसा नहीं है कि इसका रिलेशन कुछ आपस में, ठीक है। तो वल्लभ भाई पटेल से वल्लभी याद करेंगे तो आपको याद रहेगा गुजरात में है, आपको इतना ही याद रखना, एक प्रश्न अपना सही करना है, ठीक है। हीनयान, हीनयान और महायान के बारे में आपने पढ़ा होगा, लेकिन हीनयान से कुछ विशाल क्वेश्चन हम पूछ रहे हैं, आपको बताना है कि हीनयान अवस्था का विशालतम और सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह कहाँ पर स्थित है। प्रश्न को पढ़िए, यूपी उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का प्रश्न है, समीक्षा अधिकारी में पूछा गया यह प्रश्न है, और यह प्रश्न अपने आप में एक स्टैंडर्ड लेवल का प्रश्न है। आपको इसका आंसर बताना है कि हीन, हीनयान अवस्था का विशालतम और सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह कहाँ पर स्थित है, आपको ये बताना है, ठीक है। अब इसके बारे में बताइए, तो यहाँ पे सही आंसर हो जाता है कार्ले में। कहाँ पर स्थित है? कार्ले में। हीनयान अवस्था का विशालतम और सर्वाधिक विकसित शैलकृत चैत्यगृह कार्ले यानी लोनावाला महाराष्ट्र में। कहाँ पे? लोनावाला महाराष्ट्र में स्थित है, उसी को कार्ले कहा जाता है। लोनावाला महाराष्ट्र को क्या कहा जाता है? कार्ले कहा जाता है। भाजा, कोंडाने, पीतलखोरा, अजंता, बेंडसा आदि चैत्यगृहों का संबंध भी हीनयान धर्म से ही माना जाता है। लेकिन यहाँ पे जो दिया गया है वो किसको दिया गया है? आपका एक कार्ले, तो सही आंसर हो जाता है कार्ले, ठीक है। चलिए, सप्तपर्णी गुफा स्थित है, यह भी आसान क्वेश्चन है। सप्तपर्णी गुफा कहाँ पे है? तो ये तो सब लोग जानते होंगे लगभग, मुझे लगता है बीएड में भी कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। बीएड के एग्जाम में अगर आप दिए होंगे तो कई बार पूछा गया है, या ऐसे नॉर्मल कोई एग्जाम देते होंगे तो ये हाईलाइट क्वेश्चन है। सप्तपर्णी गुफा कहाँ पे? राजगृह में। ये बहुत हाईलाइट क्वेश्चन है, सबने देखा होगा। यहाँ पे प्रथम बौद्ध संगीत अजातशत्रु के शासनकाल में राजगृह बिहार में संपन्न कराई गई थी, और वहां पे एक गुफा है जिसका नाम है सप्तपर्णी गुफा। कहाँ पे हुई थी प्रथम बौद्ध संगीत? अगर आपसे ये पूछ ले प्रथम बौद्ध संगीत कहाँ हुई थी तो आप कहेंगे राजगृह में हुई थी, ठीक है।
और किसके शासनकाल में हुई थी? तो आप कहेंगे अजातशत्रु के शासनकाल में हुई थी। कौन सी? प्रथम बौद्ध संगीत अजातशत्रु के शासनकाल में सप्तपर्णी गुफा के पास हुई थी। चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था ये घटना, ठीक है। तो ये मुझे लगता है सबको पता होगा। अच्छा, इसकी अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने की थी। तो वहीं से पूछा जा रहा है सप्तपर्णी गुफा कहाँ अवस्थित है, तो ये तो सबको पता होगा, बिहार में है। और बिहार में कहाँ पे है? राजगृह में है। और राजगृह कहाँ पे है? राजगृह के पास ही सप्तपर्णी गुफा है। और ये क्यों फेमस है, क्यों पूछा गया? क्योंकि यहाँ पे क्या हुआ था, प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी, इसीलिए ये पूछा जा रहा है कि आपसे कि क्यों मशहूर है, तो आप कहेंगे यहाँ पे प्रथम बौद्ध संगीत हुई थी इसीलिए यह फेमस है, मशहूर है और इसीलिए पूछा जाता है। और एक दो बार नहीं, अलग अलग प्रश्नों में आपने देखा होगा। अगर जो हमारे मित्र बीएड में देखे होंगे, बहुत सारे बीएड में भी कई बार ये पूछा गया है, टेट में भी एक दो बार आ गया है, और इसके पहले एक एग्जाम समीक्षा अधिकारी या पीसीएस लेवल तक के भी प्रश्नों में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो ये आसान सा प्रश्न है, सप्तपर्णी गुफा कहाँ से? राजगृह में। कहाँ पे? उस बिहार में। राजगृह कहाँ है? बिहार में है। और बिहार में क्यों फेमस है? <coughs> सॉरी, माफ करिएगा, बिहार में क्यों फेमस है? तो आप कहेंगे इसलिए फेमस है चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में प्रथम बौद्ध संगीत यहाँ पे हुई थी अजातशत्रु के शासनकाल में। क्लियर हो गया? चलिए आगे बढ़ जाते हैं, एक सेकंड। द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? आपको ये बताना है। द्वार समुद्र किस राजवंश की राजधानी थी? होयसल राजवंश की राजधानी थी। ये आपका साधारण सा क्वेश्चन और साधारण सा आंसर। महाभारत मूलतः किस रूप में जानी जाती? महाभारत को दूसरे किस रूप में जाना जाता, किस नाम से जाना जाता, कैसे जाना जाता? तो इसको सब लोग जानते हैं। महाभारत का दूसरा नाम क्या है? जय संहिता है। लूसेंट के दूसरे ही पन्ने पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। महाभारत का नाम क्या है? लूसेंट सामान्य ज्ञान अगर आप कभी पढ़े होंगे तो उसमें देखे होंगे कि मिल जाएगा आपको पहले ही पन्ने पे कि महाभारत को दूसरे नाम जय संहिता के नाम से जाना जाता है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाता है? जय संहिता हो जाता है, ठीक है। महाभारत का दूसरा नाम क्या हो जाता है? जय संहिता। अब अगर हम महाभारत की बात करें तो महाभारत की जो रचना की थी किसने की थी? वेद व्यास ने की थी। महाभारत की रचना किसने की थी? अगर आपसे कोई पूछे तो आप कहेंगे कौन किए थे? वेद व्यास किए थे, ठीक है। पहले इसमें केवल कितने श्लोक थे? आठ हजार आठ सौ श्लोक थे, तब इसका नाम जय संहिता था। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। पहले जब महाभारत में श्लोकों की संख्या हुई कितनी थी? आठ हजार आठ सौ, तो इसका नाम क्या हुआ? जय संहिता। बाद में यह बढ़ करके चौबीस हजार श्लोक हो गए, ठीक है, और भारत, भारत नाम से प्रसिद्ध हो गया, तब इसका नाम क्या हो गया? भारत। जय संहिता में जब चौबीस हजार श्लोक हो गए तो इसका नाम क्या हो गया? भारत। अंत में यह एक लाख श्लोक होने के कारण इसको सतसहस्त्री संहिता भी कहा जाता है। क्या कहते हैं? सतसहस्त्री संहिता भी कहा जाता है।
या इसी को महाभारत कहा जाने लगा। यह 18 पर्वों में विभक्त है, यानी कितने अध्याय हैं तो आप कहेंगे 18 पर्व हैं। किसमें? महाभारत में पर्वों की संख्या कितनी? ये आसान सा क्वेश्चन है आपके, खास करके सुपर टीईटी के लिए। ये संस्कृत वाला जो पोर्शन होता है उसमें पूछा जाता है कि महाभारत में कितने पर्व हैं, तो आप कहेंगे 18 पर्व हैं। ठीक है, कितने पर्व हैं? 18 पर्व हैं। पर्व मतलब अध्याय, कितने अध्याय? 18 अध्याय। कितने श्लोक होते हैं? 1 लाख श्लोक हैं। शुरुआत में कितने श्लोक थे? 8800। तब इसका नाम क्या होता था? जय संहिता होता था। बाद में श्लोकों की संख्या 24,000 हुई, तब इसका नाम भारत हुआ। और जब श्लोकों की संख्या 1 लाख हो जाती है तो इसका नाम क्या बदल जाता है? इसका नाम बदल करके हो जाता है, जल्दी बता दीजिए, महाभारत। और आज भी हम इसे महाभारत के नाम से ही जानते हैं। अब बताइए शुष्कता दशा संदर्भित है, शुष्कता दशा किससे संदर्भित है? अब आपको ये बताना है। ये क्वेश्चन आपका कहाँ से आ गया? विज्ञान वर्ग से, भूगोल वर्ग से आ गया। तो अब भूगोल का क्वेश्चन बताइए, यहाँ पे आपके सामने है शुष्कता दशा संदर्भित है, किससे संदर्भित है? निम्न वायु, निम्न ताप से, निम्न आर्द्रता से, उच्च वाष्पन से, अति उच्च ताप से। ये चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से एक ऑप्शन सही, आप आंसर करके बता सकते हैं कौन सा आंसर सही है। निम्न आर्द्रता से। अब आर्द्रता किसे कहते हैं, पहले इसको समझ लेते हैं। आर्द्रता क्या होता है कि हवा में उपस्थित पानी के कणों को आर्द्रता कहा जाता है। जैसे गर्मी के दिनों में आप देखते हैं जब लू चलता है, मई जून के महीने में लू चलता है, 40 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान तक हवाएं गर्म हो करके ऊपर उठती हैं और तेज गति के साथ चलती हैं, इसी को लू कहा जाता है। तो जब लू चलता है तो उस समय आप देखेंगे तो हवा में नमी नहीं होती है और हवा बहुत तेज गर्म होती है। लेकिन जब ठंडी के दिनों में पूरब दिशा से हवा चलती है या उत्तर दिशा से हवा चलती है तो आपने देखा होगा कि उसमें पानी की मात्रा ज़्यादा होती और आपको सिसरन मतलब ठंडी लगना शुरू हो जाता है। और जब ठंडा लगने लगता है, चूंकि उसमें पानी की मात्रा होती, ठंडी के दिनों में आप देखते हैं कि आपके रूम में जो टाइल्स लगी होगी, पत्थर लगा होगा या घर के पास में जहाँ पे अंदर सिर्फ हवा प्रवेश कर रही, वहाँ पे भी आप देखेंगे तो आपको नमी महसूस होती। लेकिन गर्मी के दिनों में आपके घर के अंदर भी चले जाएंगे तो वहाँ पे भी आपको गर्म हवाओं का दबाव महसूस होता है। इसी कंडीशन को शुष्कता कहा जाता है, यानी शुष्क अवस्था जहाँ पे पानी की कमी मानी जाती है वही है। तो यहाँ पे आर्द्रता, निम्न आर्द्रता मतलब आर्द्रता बहुत कम होगी, पानी हवा गर्म होगी, और जब हवा गर्म होगी तो पानी की कमी उसमें नजर आती है। तो सही आंसर क्या हो जाता है? निम्न आर्द्रता क्षेत्र से। ठीक है, क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का दूसरा बृहद महाद्वीप कौन है? यानी क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखा जाए तो दूसरा सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा होता है? देखिए सबसे बड़ा महाद्वीप तो कौन है? एशिया। चूंकि एशिया में दो ऐसे देश हैं, एक भारत है और एक चीन है, जहां पे जनसंख्या सबसे ज्यादा है। तो एशिया सबसे ऊपर है जन, किसके माध्यम से? जनसंख्या के मामले में। तो नंबर दो पे कौन है? तो नंबर दो पे जब हम चले जाएंगे तो नंबर दो पे कौन आ जाता है? तो आप कहेंगे नंबर दो, जल्दी बता दीजिए कौन आ जाएगा। नंबर दो पे आ जाता है अफ्रीका। अफ्रीका में जो जनसंख्या है लगभग ये मान चलिए कि इकतीस मिलियन है। कितने हैं? इकतीस मिलियन वर्ग किलोमीटर।
अच्छा, क्षेत्रफल की दृष्टि, माफ करिएगा, क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछा जा रहा है, क्षेत्रफल के हिसाब से विश्व का दूसरा बृहत्तम, तो पहला तब भी, चलिए क्षेत्रफल की दृष्टि से भी वही बात होगी। अब जो है क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर बात करें तो सबसे बड़ा क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन है? एशिया है, ठीक है, चूंकि हमारे पास रूस है, ठीक, रूस सबसे बड़ा है तो हमारे पास क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कौन हो गया? रू एशिया हो गया। दूसरे नंबर पर कौन आ जाएगा? अफ्रीका आ जाएगा, ठीक है। जनसंख्या की दृष्टि से भी बात यही है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करें सबसे कम क्षेत्रफल वाला जो महाद्वीप है वो कौन है, तो आप कहेंगे ऑस्ट्रेलिया है। तो थोड़ा सा यहाँ पे गलत हो गया, क्षेत्रफल की दृष्टि से कौन होगा तो आप कहेंगे अफ्रीका सही है, सही आंसर कौन है? अफ्रीका है, ठीक है। चलिए, कौन सी नदी उड़ीसा में अपना डेल्टा नहीं ब-, डेल्टा बनाती है? कौन सी नदी ऐसा है जो उड़ीसा में अपना क्या करती है, डेल्टा बनाती है? ये आपको बताना है कि कौन सी ऐसी नदी है जो उड़ीसा में डेल्टा बनाती है। अच्छा, बात करें अगर यहाँ पे देखिए तो आपका आंसर क्या होगा? आंसर सही होगा आपका महानदी। कौन सा? महानदी आपका सही आंसर हो जाएगा। महानदी जो है कितनी लंबी है? लगभग आप कहेंगे साढ़े आठ सौ किलोमीटर लंबी है। कितना है? साढ़े आठ सौ किलोमीटर लंबी है महानदी। और यह जल प्रवाह क्षेत्र जो है इसका बहुत बड़ा क्षेत्र है, लगभग एक मान लीजिए कि एक लाख वर्ग किलोमीटर से भी ज़्यादा जल प्रवाह का क्षेत्र इसका माना जाता है। यह छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के सिहावा से निकल करके पूर्व और दक्षिण की ओर बहते हुए कटक उड़ीसा के निकट जाकर के अपना डेल्टा बनाती है। कौन? महानदी। महानदी बस इतना याद रखिए कि लंबाई की दृष्टि से कितनी है, 850 किलोमीटर लगभग है। और इसमें एक लाख से ज़्यादा मतलब वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में इसके बाद जो पानी का है वर्ग किलोमीटर क्षेत्र है और जल प्रवाह क्षेत्र जिसे कहा जाता है। और ये कहाँ से निकलती है? छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले से निकलती है। और कहाँ पे डेल्टा बनाती है? तो उड़ीसा के कटक में जाकर के अपना डेल्टा का निर्माण करती है। तो सही आंसर हो गया आपका महानदी। आगे बढ़ जाते हैं नंबर दो पे, और नंबर दो पे आपका दिया गया है नदी से संबंधित यह भी प्रश्न है, बेतवा नदी मिलती है कहाँ से मिलती है? बेतवा नदी किसमें मिलती है? तो आप बताएंगे बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से निकलती है, ठीक है, और विंध्य पर्वत श्रेणी से उद्गमित होती है, ठीक है। बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले के विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है। इसकी लंबाई 650 किलोमीटर मान के चलिए 650 किलोमीटर लगभग है। और यह हमीरपुर के पास उत्तर प्रदेश में, हमीरपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में, और उत्तर प्रदेश में हमीरपुर के पास आकर के जमुना नदी में मिल जाती है। तो किस में मिलती है? यमुना नदी में मिल जाती है। तो जो हमारी नदी किस में मिल जाती है? यमुना नदी में। बेतवा नदी कहाँ से निकलती है? विंध्य पर्वत श्रेणी से निकलती है। विंध्य पर्वत श्रेणी का वह हिस्सा जो मध्य प्रदेश के रायसेन जिले में है वहां से निकलता है और निकल करके कहाँ आ जाती है? हमीरपुर उत्तर प्रदेश में आती है, वहां पे यमुना नदी में मिल जाती है। और यमुना नदी आप सब लोग जानते हैं कि आगे जाकर के इलाहाबाद में किससे मिल जाती है? गंगा नदी से मिल जाती है। और गंगा नदी आगे बहते हुए जाकर के पश्चिम बंगाल में किससे मिल जाती है?
अरब बंगाल की खाड़ी में गिर जाती है। तो इस प्रकार से नदी बहती हुई आगे बढ़ जाती है। तो किससे मिलती है? तो आप कहेंगे यमुना नदी से मिल जाती है। यमुना की अन्य और सहायक नदियां हैं, जैसे आप जानते हैं केन, चंबल, टांस और कौन, सिंध नदी। एक सिंधु है, एक सिंध है। तो सिंध नदी, सिंधु नदी तो ऊपर जम्मू कश्मीर से बहते हुए पाकिस्तान निकल जाती है। एक सिंध नदी है, ठीक है, धू और धा में अंतर है। सिंध नदी जो है ये कहाँ मिलती है? यमुना की सहायक नदी होती है। लेकिन अगर सिंधु कहा जाए तो सिंधु नदी किसकी सहायक नदी हो जाती है? तो वो जम्मू कश्मीर से निकलती है और उधर बहती हुई पंजाब में पाकिस्तान चली जाती है। लेकिन एक सिंध नदी है, सिंध नदी जो है ये यमुना की सहायक नदी मानी जाती है। याद रखिएगा, कभी कंफ्यूज मत होइएगा अगर पूछा जाए तो। भारत के कितने राज्य समुद्र के किनारे स्थित है? ये साधारण सा क्वेश्चन, जैसे ही लूसेंट भी आप खोलेंगे तो उसमें दो तीन लाइन पढ़ेंगे भारत का भूगोल, तो उसमें जैसे ही थोड़ा सा नीचे जाएंगे वहां पे चौथे पांचवीं लाइन पे पूछ लिया गया है कि भारत के कितने भी राज्य ऐसे हैं जो कि समुद्र से घिरे हुए हैं। तो आप इसको बता सकते हैं। ये क्वेश्चन हम सोच रहे हैं कि आपके लिए छोड़ दें, आप वहां से देख करके बताइए कि कितने राज्य जो हैं जुड़े हुए हैं किससे, समुद्र के किनारे पर अवस्थित हैं। तो आप कहेंगे कितने हैं, तो नौ राज्य ऐसे हैं जो समुद्र के किनारे अवस्थित होते हैं भारत के। आगे बढ़ जाते हैं। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी होती है? मृदा, भारत की अगर मृदा की बात करें तो भारत में आपने देखा होगा कि आपके लूसेंट वगैरह में आठ प्रकार की मृदा दी गई है। ये एनसीईआरटी क्लास टेंथ की अगर बात करें तो उसमें छह प्रकार की मृदा दी गई, यानी एक कंट्रोवर्शियल टाइप का क्वेश्चन हो जाता है कि मृदा कितने प्रकार की है। अगर एनसीईआरटी का साक्ष्य मान लिया जाए तो क्लास टेंथ की एनसीईआरटी में भारत में मृदा के छह प्रकार बताए गए। वहीं पे अगर लूसेंट और या किसी और भारत ऐसे बुक का नाम ले लें, घटना चक्र में भी छह प्रकार की मृदा लिखी गई है, ठीक है, तो उसमें छह प्रकार, आठ प्रकार की मृदा कहीं कहीं दिखाई गई है। तो एक थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल क्वेश्चन है, लेकिन जो क्वेश्चन ये पूछा जा रहा है उपजाऊ मृदा, तो ये तो क्लियर क्वेश्चन है, तो इसका आंसर आप बताइए। भारत में सबसे अधिक उपजाऊ मृदा कौन सी है? तो आप ये बताएंगे कौन सी, जलोढ़ मृदा। कौन सी? जलोढ़ मृदा जो है ये भारत में सबसे उपजाऊ मृदा मानी जाती है। चलिए, सबसे अधिक प्रोटीन पाई जाती किसमें? उड़द के दाल में, अरहर के दाल में, मटर के दाल में या सोयाबीन में? तो सोयाबीन जब भी आता है तो आप तुरंत साधारण कहाँ चले जाते हैं? प्रोटीन के मामले में सोयाबीन सबसे ज़्यादा होता है, तो तुरंत भाग के चले जाएंगे आप सोयाबीन के पास, वहाँ पे ज़्यादा सोचने की आवश्यकता नहीं। अरावली पर्वत श्रेणी के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछे जा रहे हैं, आपको बताना है कि अरावली पर्वत श्रेणी किस राज्य में स्थित है, ये बताइए। उत्तर, ये भारत के स्थल मंडल का क्वेश्चन है, विश्व और स्थल मंडल से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको बताना है कि अरावली पर्वत श्रेणी किस राज्य में पाई जाती है। सबको पता है कि अरावली पर्वत श्रेणी छोटी होने के कारण, चूंकि ये जो मानसून बनता है अरावली पर्वत श्रेणी से टकराता नहीं बल्कि ऊपर से उड़ता हुआ चला जाता है, यही कारण होता है कि राजस्थान में कई बार बारिश नहीं होती है और राजस्थान में क्या पाया जाता है, राजस्थान में रेगिस्तान पाया जाता है। क्योंकि अगर अरावली पर्वत श्रेणी थोड़ी सी और ऊपर होती तो यहाँ पे मानसून टकराता, और जब मानसून टकराता तो यहाँ पे बारिश होती और बहुत उपजाऊ मृदा हो जाती, लेकिन ऐसा होता नहीं है क्योंकि वहाँ पे अरावली पर्वत श्रेणी छोटी पड़ जाती। अब तो क्लियर हो गया होगा अरावली पर्वत श्रेणी कहाँ पे है, तो आपका आंसर हो जाएगा राजस्थान में। कहाँ पे है? राजस्थान में है। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़िए। निम्नलिखित में से, वैसे नहीं है, में से है, ठीक है, में से किस महाद्वीप में उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार पाया जाता? उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में भी होना चाहिए वह महाद्वीप, और वहां पे पत्ती जिसकी गिर जाती है, जैसे इस सीजन में आप देखे होंगे अपने क्षेत्रों में जाकर के, तो शीशम है, ठीक है, और ये क्या कहते हैं, चिलबिल है, शीशम है या महुआ है, इन सब की पत्ती आप देखेंगे गिर गई होगी, इसे पर्णपाती वन कहा जाता है। यानी साल में एक बार अपने पत्तियों को गिरा देते हैं, इसलिए पर्णपाती, पत्ती को गिराने वाले वन उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाए जाते हैं, तो पर्णपाती वन होते हैं। तो ये पूछा जा रहा है कि उष्णकटिबंधीय पर्णपाती वनों का विस्तार अधिक है, मतलब कौन सा ऐसा महाद्वीप है जिसमें इसकी मात्रा अधिक पाई जाती है, तो ये आपको बताना है, अफ्रीका में, एशिया में, ऑस्ट्रेलिया में या दक्षिण अमेरिका में। जल्दी बताइए सही आंसर क्या होगा। सही आंसर होगा यहाँ पे एशिया में। ठीक है, कहाँ पे? एशिया में। आगे बढ़ जाइए। जनगणना 2011 के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम थी? यानी कौन सा ऐसा जिला है जहां पे सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग पाए गए? जनसंख्या के हिसाब से साक्षरता मतलब पढ़े लिखे लोगों की संख्या ज़्यादा है, तो वह आपको बताना है साक्षरता दर कहाँ पे ज़्यादा है। चार ऑप्शन आपके सामने दिखाई पड़ रहे हैं, इसमें से बताना गाजियाबाद, महोबा, कानपुर और वाराणसी। तो जल्दी से बता दीजिए सही आंसर इसमें क्या होने वाला है। तो आपका सही आंसर आने वाला है 2011 की जनगणना में उत्तर प्रदेश के किस जिले में साक्षरता दर उच्चतम थी? तो चार यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं, गाजियाबाद, महोबा, कानपुर और वाराणसी। इसमें से बताना है चार में से। उत्तर प्रदेश का सर्वाधिक साक्षरता दर वाला जिला जो होता है वो गौतम बुद्ध नगर है। गौतम बुद्ध नगर में कितनी साक्षरता? अस्सी परसेंट है। और सबसे कम साक्षरता दर वाला जो जिला है वो है श्रावस्ती। यानी अगर पूछा जाए सबसे ज़्यादा साक्षरता कहाँ है तो वो आप कहेंगे गौतम बुद्ध नगर है। सबसे कम कौन सा है वो है श्रावस्ती में। किंतु दिए गए विकल्प में ये दोनों जिले तो अनुपस्थित हैं। ठीक है, अब इसके हिसाब से हमको चयन करना है। तो यहाँ पे दिया गया जो जिला है इसके हिसाब से कानपुर नगर जो है उसमें जो है कानपुर नगर में जो साक्षरता दर है वो है 79.7 परसेंट। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात को, 79.7 परसेंट साक्षरता है। उस हिसाब से कानपुर नगर हमारा सही आंसर होना चाहिए। लेकिन जब यह पेपर, ये आपके समीक्षा अधिकारी का पेपर है, उस पेपर में प्रश्न पूछा गया, हमने इसीलिए यहाँ पे रखा है ताकि आप इस बात को समझ सकें।
आयोग ने इसका आंसर गाजियाबाद सही माना है। अब बात को समझिए, आयोग ने इसका आंसर गाजियाबाद सही माना है। जो क्षेत्रफल का डाटा है, जो जनसंख्या की साक्षरता दर का डाटा है, उसके हिसाब से प्रथम स्थान पे कौन है? गौतम बुद्ध नगर है, जिसकी साक्षरता दर है अस्सी दशमलव एक प्रतिशत। उत्तर प्रदेश की हम बात कर रहे हैं, सिर्फ उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश का एक जिला है गौतम बुद्ध नगर, जिसकी साक्षरता दर है अस्सी दशमलव एक प्रतिशत। वहीं पे अगर पूछा जाए सबसे कम साक्षरता दर कौन है, तो वो है आपका श्रावस्ती, जिसकी साक्षरता दर कितनी है, तो वो साक्षरता दर बहुत कम है, मतलब ये मान चलिए कि लगभग सैंतालीस परसेंट है, ठीक है। वो एग्जैक्ट डाटा नहीं याद है, लगभग सैंतालीस परसेंट मान चलिए कि इससे कम है, ठीक है। अब उसके बाद अगर बात करते हैं तो यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं। अब गाजियाबाद जो है उसमें कम है, ठीक, लेकिन और कानपुर जो है, कानपुर का सेवेंटी नाइन पॉइंट सेवन है। अगर देखा जाए तो गौतम, गौतम बुद्ध नगर से थोड़ा सा ही कम है। दूसरे नंबर पे कानपुर नगर आता है, लेकिन कानपुर नगर और कानपुर देहात को लेकर के कंफ्यूजन के कारण आयोग ने सही आंसर गाजियाबाद को माना है। जो डाटा है, अगर ये कानपुर नगर लिखा गया होता तो सही आंसर कानपुर नगर हो जाता। चूंकि कानपुर नगर और कानपुर देहात दोनों है, जिसे देखते हुए यहाँ पे मामला दुविधा में होने के कारण गाजियाबाद सही आंसर माना गया था, और जब इस पर रीट भी पड़ी थी तो गाजियाबाद को ही सही माना गया। इसलिए अगर इस प्रकार से प्रश्न आता है तो थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल हो जाता है, कोशिश करिएगा कि गाजियाबाद को ही टिक करिएगा, ठीक है। भारत में जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या घनत्व क्या होती है, मतलब एक क्षेत्र में पाए जाने वाले लोगों की संख्या के ऊपर दबाव जो पड़ता है उसी को जनसंख्या घनत्व कहते हैं। तो कह रहा है भारत में जो जनसंख्या घनत्व है वो क्या है, निरंतर बढ़ रही है, लगभग स्थिर है, कुछ कम हुआ है और पहले बढ़ा था अब कम हो रहा है, यह वगैरह वगैरह दिया गया है। देखिए अब बताइए चारों में से क्या आंसर है आपका सही होने वाला है, ठीक है। तो निरंतर बढ़ रहा है। अब देखिए ना जनसंख्या कैसे बढ़ रही है, लगातार बढ़ ही जा रही और एरिया थोड़ी ना बढ़ रही है, एरिया तो जो थी हमारी उतनी है। भारत की जो एरिया थी कितना था, नौ लाख चालीस हजार दो सौ तिरसठ वर्ग किलोमीटर ना, ये उत्तर प्रदेश का नहीं ना, भारत का कुछ और है, ठीक है, उसका उल्टा हो रहा है। तो भारत का जो क्षेत्रफल है, भारत का क्षेत्रफल कितना है, बाईस लाख उनतीस हजार सात सौ नहीं तो ठीक है, देखते हैं बा, बा, जो भारत की पूरी जन वो क्षेत्रफल है, क्षेत्रफल में तो वृद्धि हो नहीं रही, लेकिन जनसंख्या में वृद्धि हो रही, तो निरंतर जनसंख्या बढ़ने से जनसंख्या घनत्व तो बढ़ रहा है। क्षेत्रफल थोड़ा सा देख लीजिए भारत का और उत्तर प्रदेश का। भारत का जो क्षेत्रफल है बाईस लाख उनतीस हजार सात सौ पैंतीस वर्ग किलोमीटर, ठीक है, भारत का जो है बाईस लाख उनतीस हजार सात सौ पैंतीस किलोमीटर, और जो उत्तर प्रदेश का दो सौ तो ये कितना है, एक कंफ्यूज हो रहा थोड़ा सा देख लेना, ठीक है। भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है, भारत में प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है किसके आधार पर की जाती है, तो आप कहेंगे सात वर्ष के उम्र के बच्चे की जनसंख्या के ऊपर, ठीक है, तो उसके ऊपर की जो जनसंख्या सात वर्ष की उम्र के ऊपर की जनसंख्या से प्रभावित साक्षरता दर की गणना की जाती है, ठीक।
भारतीय समाज, भारतीय संविधान में समानता का अधिकार पांच अनुच्छेदों में दिया गया। हाँ अच्छी बात है, चौदह से, ठीक है ठीक है। तो यहाँ पे चार ऑप्शन पूछा गया, किसमें किसमें दिया गया। अच्छा वही है पूछा गया है, किसमें से किसमें दिया गया, तेरह से सत्रह, चौदह से अट्ठारह या पंद्रह से उन्नीस। तो चौदह से अट्ठारह आपका सही आंसर होगा। लेकिन अब आपको बताना कौन कौन सा। अगर अनुच्छेद चौदह की बात करें तो इसमें विधि के समक्ष समता दिया गया है, यानी विधि जो कानून है वो सबके लिए समान होगा। नंबर दो पे आ जाएं तो अनुच्छेद पंद्रह में दिया गया है, धर्म, मूल वंश, जात, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर किसी में विभेद नहीं किया जाएगा। ये अनुच्छेद पंद्रह कहता है कि किसमें धर्म के आधार पे, मूल वंश के आधार पे, जात के आधार पे, लिंग के आधार पे और जन्म स्थान के आधार पे किसी में विभेद नहीं किया जाएगा। कुछ ऐसे क्षेत्र हैं उसको छोड़ करके, ठीक है। और उसके बाद अनुच्छेद की बात करें तो अनुच्छेद क्या है, अनुच्छेद सोलह की अगर बात करें, लोक नियोजन के विषय में अवसर की समानता दी गई है। जो लोक नियोजन होगा उसमें सबको समान अवसर मिलेगा, यानी जो सरकारी नौकरी होगी उसमें सबको समान अवसर दिए जाएंगे। हालांकि आरक्षण की भी सुविधा दी गई है, कुछ S C S T O B C को आरक्षण की भी सुविधा दी गई है, लेकिन यहाँ पे सबको समान अवसर की बात कही गई है। अनुच्छेद सत्रह में अस्पृश्यता का अंत दिया गया है, यानी छुआछूत का अंत है। और उसके बाद अनुच्छेद अट्ठारह की बात करें तो उपाधियों का अंत है। तो ये आपका चौदह से अट्ठारह जो है एक क्या है, हमारा संविधान में पांच अनुच्छेदों द्वारा हमें समानता का अधिकार दिया गया। तो सही आंसर होगा चौदह से अट्ठारह। आगे बढ़ जाएं। भारत के संविधान के निर्माताओं में मौलिक अधिकारों की अवधारणा को उधार लिया है कहाँ से? मौलिक अधिकार कहाँ से उधार लिए गए हैं? तो आपको बताना है कि मौलिक अधिकार लिया गया है यूएसए के संविधान से। कहाँ से लिया गया है? यूएसए के संविधान से मौलिक अधिकार को लिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा एक राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया? तो आपको बताना है कौन सा नीति निर्देशक सिद्धांत संविधान में बाद में जोड़ा गया। तो कुछ ऐसे सिद्धांत हैं जो बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा जोड़ा गया, जिसमें सही आंसर है आपका मुफ्त कानूनी सलाह, ठीक है। किनके बीच संबंधों की परीक्षा के लिए सरकारिया आयोग का गठन किया गया था? यानी सरकारिया आयोग किससे संबंधित है, किनके बीच के क्षेत्रों के बारे में बताता है? तो केंद्र और राज्य के क्षेत्रों के बारे में सरकारिया आयोग अपनी रिपोर्ट को सबमिट करता है। भारत के किस संविधान, भारत के संविधान के किस भाग में संघ राज्य संबंधों का उल्लेख किया गया? यानी संघ और राज्य के बीच के जो संबंध है, यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार के बीच का जो संबंध है, किस अनुच्छेद के तहत इनका वर्णन किया गया है, आपको बताना है। संघ और राज्यों के मध्य विधायी संबंधी प्रावधान संविधान के भाग ग्यारह में अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से दो सौ पचपन के मध्य दिया गया। तो भाग कौन है? भाग ग्यारह है। और कहाँ पे दिया गया है? अनुच्छेद की अगर बात करें तो आर्टिकल जो है आपके वो दो सौ तिरालीस से कहाँ तक, दो सौ पचपन के मध्य में स्थित है। क्लियर।
आ गया विज्ञान का प्रश्न, आपको बताना है। दस प्रश्न आपके विज्ञान के हैं और ये प्रश्न आसान हैं, आपको इनके बारे में बताना है कि क्या होते हैं और इसका सही आंसर भी करना है। लाल स्याही बनाई जाती है, किससे लाल स्याही बनती है? तो लाल स्याही बनाई जाती है इोसिन से। किससे बनाई जाती है? इोसिन से। इोसिन से लाल स्याही बनाई जाती है। स्याही या रोशनाई या शशि एक द्रव्य है जिससे बहुत से रंजक होते हैं। लाल स्याही इोसिन से बनाई जाती है, ठीक है। उसके बाद एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मान सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है हर एक एग्जाम में कि भोपाल गैस त्रासदी किससे संबंधित है, कि मतलब कौन से यौगिक से संबंधित है? तो आप कहेंगे मिस से। मिस मतलब मिथाइल आइसोसाइनेट से, तो आपका सही आंसर हो जाता है मिथाइल आइसोसाइनेट से, ठीक है। किससे संबंधित है? मिस से संबंधित है। फोटोग्राफी में स्थिर रखने के लिए, फोटोग्राफी में स्थिर रखने के लिए प्रयुक्त होने वाला रासायनिक पदार्थ कौन है? यानी फोटोग्राफी में प्रयोग किया जाने वाला रासायनिक पदार्थ कौन है, आपको बताना है। तो फोटोग्राफी में जो प्रयोग किया जाता है वो है सोडियम बाई थायोसल्फेट। फोटोग्राफी में किसका प्रयोग होता है? सोडियम थायोसल्फेट का प्रयोग होता है। और निम्नलिखित में से किस लवण को प्रतिदिन खाद्य नमक के रूप में उपयोग नहीं करना चाहिए? यानी कौन सा ऐसा नमक है जिसका ज़्यादा उपयोग नहीं करना चाहिए, इससे हो जाता है आपको बीपी की प्रॉब्लम हो सकती है, तो वह है समुद्री नमक है। कौन है? समुद्री नमक, NaCl की बात कर रहे हैं। और भोजन का एक प्रमुख अंग है, भोजन का जो प्रमुख अंग होता है वो कौन होता है? आप कहेंगे ग्लूकोज होता है, ठीक है। भोजन का जो प्रमुख अंग कौन होता है? वो होता है कार्बोहाइड्रेट। तो सही आंसर कौन है आपका? कार्बोहाइड्रेट सही आंसर होता है। यहाँ पे स्टार्च, ग्लूकोज और कार्बोहाइड्रेट में सही आंसर कौन है? कार्बोहाइड्रेट। अब आ जाते हैं दूध, गाय का दूध पीले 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 नहीं पीले है, एक ही में है, ठीक है। गाय का दूध पीले सफ़ेद रंग का होता है, जिसका मुख्य कारण क्या होता है आपको ये बताना, किसके कारण गाय का दूध पीले और सफ़ेद रंग का होता है। तो इसका सही आंसर आपको बताना है कि किसके कारण ऐसा होता है। तो आप बताएंगे केसीन के साथ साथ कैरोटीन पिगमेंट भी इसमें पाया जाता है। केसीन के साथ साथ इसमें कैरोटीन पिगमेंट पाया जाता है। केसीन प्रोटीन है दूध की और इसी के साथ कैरोटीन पिगमेंट पाया जाता है, जिसकी वजह से काला, सफ़ेद और पीला रंग का होता है दूध गाय का। और इसी के साथ आज की यह श्रृंखला तीसरी आपकी समाप्त होती है। तो आप जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने मित्रों को शेयर कर दीजिए और लगातार ये अपनी श्रृंखला को देखते रहिए। जैसे ही आपके इन तीन सेट का आपको वन लाइनर भेज दिया जाएगा, आप उसे देख लीजिएगा और उसके बाद फिर आगे की श्रृंखला आपकी जारी रहेगी। सौ क्वेश्चन का आपको वन लाइनर भेजा जाता रहेगा। आप व्हाट्सएप नंबर से जुड़ जाइए, यहाँ पे नीचे है और वहीं पे आपको इसका नोट्स मिलता रहेगा। फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।